नमस्ते, राधे राधे, मैं कंचना, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। इस तरह से मैंने एक कटोरी के लगभग मूंग की दाल ली है और इसे हमने ठंडे पानी में ही भिगा कर रखा है। इसे हम 15 से 20 मिनट के लगभग भिगा कर रखेंगे, जिससे ये थोड़ी सी ही फूलेगी। ज़्यादा इसे हम बहुत ज़्यादा नहीं फुलाना है। और एक चम्मच के लगभग जीरा, एक चम्मच के लगभग सौंफ है और दो चम्मच के लगभग साबुत धनिया लिया है। इसे हम क्रश कर लेंगे। इस तरह से आप चाहे तो इसे खलबत्ते में भी कूट सकते हैं। एक मिक्सी जार लिया है, उसमें पाँच से छः हरी मिर्च है, एक इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा है और उसका हम दरदरा सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी, उसमें एक बड़ी चम्मच के लगभग तेल डाला है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू लो पे कर लेंगे और इसमें हमने जो क्रश करके जीरा और सौंफ रखी थी वो ऐड कर देंगे और इसमें पंद्रह से बीस मैंने कड़ी पत्ते भी ऐड किए हैं। अब जो हमने हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट बना कर रखा था वो भी ऐड कर देंगे और इसे हम भून लेंगे। जब ये हल्के से रोस्ट हो जाएँगे तो इसमें हमने जो एक कटोरी मूंग की दाल ली है तो इसमें हम आधी कटोरी के लगभग बेसन डालेंगे और बेसन को हम अच्छे से भून लेंगे। जब बेसन का कलर हल्का सा चेंज हो जाए और इसकी खुशबू आने लग जाए तो इसमें हम रेगुलर से मसाले डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और इन्हें भी भून लेंगे। इसे धीमी आंच पे भूनेंगे तो इसका टेस्ट अच्छा आएगा। हाई फ्लेम पर न भूनें, नहीं तो ये मसाले हल्के से भी जल गए तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। दाल भी देखिए हमारी अच्छे से फूल गई है, इसे हम एक छन्नी में निकाल देंगे जिस और दाल का पूरा एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। जब इसे दो मिनट के लगभग इसी तरह से छोड़ देंगे और फिर हमने जो मसाले भून के रखे हैं उसमें हम दाल को ऐड कर देंगे। हल्की सी दाल गीली रहेगी, जब ये हम इसे भूनेंगे तो थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाएगी। सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और इसमें एक चम्मच के लगभग मैंने नमक डाला है, यानी स्वाद अनुसार इसमें आप नमक डाल लीजिए और इसे ढक के पाँच मिनट के लगभग हम छोड़ देंगे। एक कटोरी मूंग की दाल है, आधी कटोरी के लगभग बेसन लिया था तो आधी कटोरी के लगभग इसमें मैंने पानी डाला है। जो बेसन थोड़ा सा फूलेगा और दाल हमारी सॉफ्ट सी हो जाएगी तो ये दाल को कोट कर लेगा बेसन, हमारी दाल बिखरी हुई नहीं रहेगी। इस तरह से इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल लीजिए और दो दो मिनट के लगभग इसे ढक के इस तरह से पका लीजिए, जिससे हमारे मसाले अच्छे से यानी मतलब एक दूसरे में कोट हो जाए। अब इसमें हम एक नींबू का रस डाल देंगे और एक मुट्ठी के लगभग बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दिया है। इसमें एक चम्मच के लगभग मैंने चीनी भी डाली है और एक छोटी चम्मच के लगभग इसमें हम खाने का सोडा डालेंगे, जिससे हमारा नाश्ता बहुत ही टेस्टी और हल्का फुल्का सा बन के तैयार होगा। इसे सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और दाल को थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। एक कट बड़े कटोरे के लगभग मैंने मैदा लिया है, उसमें एक चम्मच के लगभग यानी स्वाद अनुसार नमक डाला है और एक चम्मच के लगभग इसमें हमने मोयन के लिए घी डाला है। आप चाहे तो तेल का उपयोग भी कर सकते हैं, पर मैंने इसमें घी डाला है। घी से बहुत ही खस्ता सा इसका टेस्ट आता है और इसमें हमने एक चम्मच के लगभग अजवाइन डाली है और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका नॉर्मल सा आटा गूंद के हम तैयार कर लेंगे। यानी बहुत ना ही नरम गूँथेंगे और ना ही बहुत ही कड़क, नॉर्मल सा और उससे थोड़ा सा नरम सा इस तरह से जब इसमें हम उंगली दबाएँ तो अच्छे से यानी मतलब उंगली हमारी दब जाए, इस तरह से हम आटा गूंद लेंगे। और आटा देखिए इसे हमने थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था और ये मुलायम हो गया है और दाल भी हमारी अच्छी ठंडी हो गई है। इसके हम छोटे-छोटे से लड्डू जैसे बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से मैंने सभी बॉल बनाकर तैयार कर लिए हैं। आटा भी हमारा नरम हो गया है। हम इसके यानी एक सिलेंडर आकार का इस तरह से बना लेंगे और इसकी लोई कट कर लेंगे। इस तरह से लोई कटिंग कट करेंगे तो हमारी एक ही बराबर की लोई भी कट होएगी और हमें लोई बनाने में आसानी होगी। इस तरह से अब हमने एक लोई ले ली, उसे हाथ पे फैला लिया और उसमें हम हमने जो मूंग की दाल की फीलिंग है वो भर दी और इस तरह से छोटी-छोटी हम बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। हमने सभी बॉल बनाकर तैयार कर ली है। कढ़ाई भी हमारी गर्म होने रख दी है। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। इसे हम पहले तो हाई फ्लेम पर तेल को गरम करेंगे और फिर इसे गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे। और जो हमने बॉल बना के रखी उसे केवल हाथ पे हल्का सा ही प्रेस करेंगे, यानी इस तरह से कटलेट के शेप में। तेल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, केवल देखिए जब हम इसमें नाश्ता डालें तो हल्के से बबल्स आए, बस इतना ही इसे हम गरम करेंगे। और इसमें हमने जो सभी नाश्ता बना के रखा है वो ऐड कर देंगे और इसे यानी मतलब चलाते हुए ही उलट पलट करते हुए ही इसे हम तलेंगे, नहीं तो ये नीचे चिपक जाएगी और एक साइड से सीख जाएगी और एक साइड से कच्ची रह जाएगी। इस तरह से आप इसमें कलछी चलाते हुए घुमाते हुए इसे पकाइए यानी तलिए तो ये बहुत ही अच्छी खस्ता और क्रिस्प सी बन के तैयार होती। इसी तरह से मूंग दाल की कचौड़ी भी बन के तैयार होती है। पर ये मैंने इस तरह से एक अलग सा ही नाश्ता इसका एक बनाकर तैयार किया है। जब इनका इस तरह से कलर चेंज हो जाए तो इन्हें हम निकाल लेंगे और इसी तरह से हम दूसरा बेच भी बनाकर तैयार कर लेंगे। एक बेच तलने में हमें आठ से दस मिनट के लगभग लगते हैं। इसे धीमी आंच पे सेकेंगे तो ये क्रिस्प भी और खस्ता भी बन के तैयार होंगी। और देखिए कितने अच्छे इसमें हमने खाने का सोडा डाला है तो ये फूल भी गई है और अंदर तक बहुत अच्छे से पक के तैयार होती है। दूसरा बेच भी देखिए हमारा मैंने इसमें ऐड कर दिया है और दूसरा बेच भी हमारा तल के तैयार हो गया है।
मैं इसे आपको तोड़ के दिखाती हूँ। एकदम अंदर इसकी फीलिंग बहुत ही टेस्टी और मूंग दाल का टेस्ट हल्की सी क्रंची सी हो जाती है, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बप्पा के भोग लगाने के लिए बिना लहसुन और प्याज का ये नाश्ता ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए कितना अच्छा से ही हमारा ये नाश्ता बन के तैयार हो गया है और बहुत ही कम समय में।